Hello friends and welcome to the Exams Made Simple and we are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 17th of March 2023. 17 मार्च 2023 का The Hindu newspaper analysis देखेंगे। शुरू करते हैं सबसे पहले आज के सवालों के साथ जिनके जवाब आपको देने हैं। उम्मीद करूंगा कि आप लोग वीडियो लाइक ज़रूर करेंगे। 500 लाइक का टारगेट आज भी रहेगा, तो प्लीज़ do like it, है ना। लाइक करना आपकी हैबिट बन जानी चाहिए। अरिस्टोटल कहता है ना कि excellence is not a not a virtue, it's a habit. तो वो चीज़ आपको करनी है। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आज के पहले सवाल के साथ। आपको दिख रहा होगा with reference to special rupee vostro account consider the following statement. पहला स्टेटमेंट कह रहा है it is a mechanism to settlement international trade in rupees. Second कह रहा है कि prior approval of the RBI is not required for opening the SRVA. आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, वन ओनली, टू ओनली, बोथ या नन। आसान सवाल है, कर लेंगे I hope आप लोग। The correct answer for this is A, यानी कि वन ओनली। सेकंड स्टेटमेंट गलत है, क्यों? क्योंकि प्रायर अप्रूवल आरबीआई का चाहिए होता है अगर किसी को स्पेशल वोस्त्रो अकाउंट खोलना है तो, तो अप्रूवल आरबीआई का चाहिए होता है। दूसरा सवाल देखते हैं, which of the following are the reasons behind the Silicon Valley Bank crisis. इनमें से कौन सा रीजन है for the Silicon Valley Bank crisis? पहला लिख रहा है a sharp decline in the interest rate. Second कह रहा है heavy investment in long term government bonds by the Silicon Valley Bank, या तीसरा कह रहा है रन ऑन द बैंक। तो बहुत ही अच्छा सवाल है अगर आप लोग कर पाए तो। मैंने आपको ऐसे एक्सप्लेन किया हुआ था। देखो इसका करेक्ट आंसर पहला तो बिल्कुल गलत है। मैंने आपको बताया था कि वहाँ पे जो फेडरल बैंक है, फेडरल जो सेंट्रल बैंक है वहाँ का, उसने इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए थे। उसने इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए तो लोगों को लगा कि वो ज़्यादा लिक्रेटिव है, तो लोगों ने क्या किया, सॉरी इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए तो जो स्टार्टअप्स थे वो यहाँ से लोन नहीं ले पा रहे थे क्योंकि इसका इंटरेस्ट रेट बढ़ा हुआ था। तो अपने लिक्विडिटी को पूरा करने के लिए उन्होंने सिलिकॉन वैली बैंक में जितना उनका पैसा था वो निकालना शुरू कर दिया। और जब पैसा निकाल लिया तो ऑब्वियसली बात है उनके पास पैसा बचा नहीं। उनको उन्होंने इन्वेस्ट किया था long term bonds in Silicon Valley Bank में, लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स में इन्वेस्ट किया था, तो उनको वो लॉस में बेचने पड़ गए और इस कारण से फिर रन ऑन द बैंक भी हो गया। तो second and third are the correct statements, लेकिन जो पहला स्टेटमेंट है that is wrong. इसके जगह इंक्रीज होना चाहिए था बाय the federal bank. तीसरा सवाल है, which of the following country bounds Iran from the east. इनमें से कौन सी कंट्री ईरान को ईस्ट से बाउंड करती है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। The correct answer मैं आपको बता देता हूँ। The correct answer for this is C, Afghanistan. अब आप लोग मैच कर लेना कि आपका सही था कि नहीं। मैं एक बार आपको मैप दिखा देता हूँ। तो ये आप ईरान का मैप देख पा रहे होंगे। This is the map of Iran. Iran में यहाँ पे आपको ये थोड़ा सा नॉर्थ वेस्ट वाला जो पोर्शन है वहाँ पे आपको तुर्कमेनिस्तान दिख रहा होगा। ये बिल्कुल ईस्टर्न पार्ट में आपको अफगानिस्तान दिख रहा होगा। बिल्कुल यहाँ पे वेस्टर्न पार्ट में आपको इराक दिख रहा होगा। तो वेस्टर्न में इराक है और ईस्टर्न में अफगानिस्तान है। मैं आपको बताना चाहता कि इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं अगर कभी पूछा तो। और इधर फिर आपको ये पता है कि ये कुवैत वाला पोर्शन है, this is, है ना, एंड ये पर्शियन गल्फ बीच में आता है, ये सऊदी अरेबिया के इधर पर्शियन गल्फ बीच में आता है। यहाँ पे गल्फ ऑफ ओमान आता है, पर्शियन गल्फ को कनेक्ट करता है जो इस वाले पार्ट से, ठीक है ना। तो all this things are very important. I hope you got clarity regarding that as well. आपको याद रखना है, ठीक है।
अब आते हैं हम न्यूज़ वाले पोर्शन में, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पीआईबी के न्यूज़ हैं। तो पहली जो न्यूज़ है वो है union minister of earth sciences. Earth sciences के मिनिस्टर ने इन्फॉर्म किया है लोकसभा को about the reach out programme. तो यहाँ पर रीच आउट स्कीम के बारे में मिनिस्टर ऑफ अर्थ साइंसेज ने बताया, तो अब एक बार हम भी पढ़ लेते हैं। देखो what is this reach out scheme, full form अगर रीच आउट का मैं बताऊँ तो इसका फुल फॉर्म है research education and training outreach scheme. इसका फुल फॉर्म क्या है? Research education and training outreach scheme. इसकी नोडल मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज, याद रखिएगा मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज है बेसिकली। और इसके अंदर बहुत सारे सब स्कीम्स हैं जो कि कौन-कौन सी चीज़ों से रिलेटेड हैं। तो इसके अंदर है research and development in earth system sciences, international training centre for operation oceanography, programme for development of skilled man power in earth science, earth system sciences, desk scheme जिसे बोलते हैं। तो ये अलग-अलग इसकी सब स्कीम्स हैं। अगर मैं आपको ऑब्जेक्टिव बताऊं कि रीच आउट स्कीम का ऑब्जेक्टिव क्या है, तो objective is basically supporting various research and development activities in the thrust areas of the earth system sciences, then developing useful collaborations with international organizations as a mutual transfer, है ना, and developing skilled and trained manpower in the earth sciences, ये भी एक important चीज़ है। तो all these are the, uh, the objectives of this reach out scheme. I hope you will remember that. Uh, अगली जो न्यूज़ है वो है वीनस के रिगार्डिंग। वीनस आप सबको पता है कई बार अर्थ की सिस्टर प्लैनेट भी कहा जाता है वीनस को, and because of its similarity in size, mass, density, volume with that of earth. Venus काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी वीनस में एक और सिमिलैरिटी देखने को मिली है, वो है एक्टिव वॉल्केनोज। याद रखिएगा वीनस में एक और सिमिलैरिटी देखने को मिली अभी एक्टिव वॉल्केनोज की वाली। और uh, अभी मैगलन मिशन की इमेजेस को यूज़ करके ये बताया गया है रिसर्चर्स ने कि वहाँ पे बेसिकली एक्टिव वॉल्केनोज का एविडेंस मिला है वीनस में। मैगलन मिशन की अगर मैं बात करूँ तो इसको यूनाइटेड स्टेट्स नासा ने लॉन्च किया था, national aeronautics and space administration जो है मैगलन मिशन लॉन्च किया था किसने, नासा ने 1989 में। एंड ये 1994 तक ऑपरेट हुआ था, 5 साल। एंड इसमें राडार इमेजिंग का यूज़ किया गया था और वीनस के इमेजेस लिए गए थे सरफेस के फ्रॉम डिफरेंट ऑर्बिट्स, ठीक है ना। मैगलन मिशन याद रखेगा। अभी तीन मिशन और न्यूज़ में थे वीनस के रिगार्डिंग। तो एक है नासा का वेरिटास मिशन, नासा का ही है वेरिटास और डाविंची, ये दोनों नासा के मिशन है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि वेरिटास और डाविंची मिशन किससे रिलेटेड है, तो वीनस के मिशन है नासा के। और यूरोपियन स्पेस एजेंसी यानी कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी का एक मिशन है, इसका नाम है एनविजन, याद रखिएगा एनविजन मिशन जो है वो यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है। They are expected to observe the Venus in twenty thirties, याद रखिएगा, तो ये इंपॉर्टेंट है। इंडिया का भी शुक्रयान है, आपको पता होना चाहिए, जो वीनस का मिशन है वो शुक्रयान है, वो भी लॉन्च होगा, ठीक है। अगली जो न्यूज़ है वो है गोलकोंडा फोर्ट के रिगार्डिंग। गोलकोंडा फोर्ट आप सबको पता है हैदराबाद तेलंगाना में सिचुएटेड है and it's very historically significant significant fortress. और इसको बनाया गया था इलेवेंथ सेंचुरी में by the Kakatiya rulers Pratap Pratap Rudra using the mud walls. याद रखिएगा प्रताप रुद्र ने इसको बनवाया था, ककटिया रूलर थे वो, इलेवेंथ सेंचुरी में बनवाया था, यूजिंग the mud walls, है ना, मड वॉल्स का यूज़ किया गया था। And the fort was later handed over to the Bahmani kings by Devaraya. तो देवराय के द्वारा ये बहमनी किंग्स को हैंड ओवर कर दिया गया था। Devaraya was the raja of Warangal region basically. बाद में बहमनी के टाइम पे गोलकुंडा जो सल्तनत था उसका ये कैपिटल बना। ये this was the very important fort for that as well, है ना। अब ये इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, it is very close to the diamond mines. जो, जो गोलकुंडा है वहाँ पे डायमंड माइंस है, वहाँ के बहुत क्लोज है, इसीलिए कई बार जो वहाँ के डायमंड्स आते हैं उनको गोलकुंडा डायमंड्स भी कहा जाता है। The fort complex is currently UNESCO's tentative list to become world heritage site. ये जो फोर्ट कॉम्प्लेक्स है, गोलकुंडा फोर्ट कॉम्प्लेक्स जो है, ये यूनेस्को की टेंटेटिव लिस्ट में है to become world heritage site. And इसका हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस तो बहुत ज़्यादा है, फिर भी जो ये फोर्ट है करंटली अबैंडन्ड है and is in ruins now, है ना। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो आपको बताना था। अगली न्यूज़ है वो है रिगार्डिंग एक्सरसाइज सी ड्रैगन। याद रखिए एक्सरसाइज सी ड्रैगन ये कौन कंडक्ट कराता है एक्सरसाइज? ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराता है यूएस नेवी। याद रखिएगा यूएस नेवी के अंतर्गत हो रही है एक्सरसाइज सी ड्रैगन। अब इंडिया इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है। हालांकि ये मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है। मल्टीलेटरल मतलब कि बहुत सारे अलग-अलग कंट्रीज इसमें इन्वॉल्व है, केवल इंडिया और यूएस की नहीं है ये, मतलब ये बाइलेटरल नहीं है, ये मल्टीलेटरल है। और इसमें इंडिया यूएस के अलावा भी दूसरी कंट्रीज इन्वॉल्व है। 15 से 30 मार्च के बीच में होगा। एंटी सबमरीन वॉरफेयर इसमें टेस्ट किया जाता है, है ना। याद रखिएगा multilateral anti submarine warfare exercise है। एंड uh, याद रखिएगा this is the thing, exercise Sea Dragon US के अंतर्गत होती है, इंडिया इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है। I hope you got clarity regarding that. अब कल किसी ने मुझसे पूछा था कि सर डीप ओशियन मिशन के अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं, तो यहाँ आप देखो लिखा है deep ocean mission is related to blue economy. जो भी चीज़ें ब्लू इकोनॉमी से रिलेटेड है वो सारी डीप ओशन मिशन के अंतर्गत आती हैं, जैसे कि, अ, फिशरी हो गई, अ, टूरिज्म हो गया, मैरीटाइम ट्रांसपोर्ट हो गया, रिन्यूएबल एनर्जी हो गई, एक्वाकल्चर हो गया, सी बेड एक्सट्रैक्टिव एक्टिविटीज़ हो गई, मरीन बायोटेक्नोलॉजी हो गई, ये सारे जो है डीप ओशन मिशन से ही रिलेटेड है ना। I hope you got clarity. अ, एक और, अ, मिशन न्यूज़ में था कल, पीआईबी में था, तो उसका नाम बता दूं, मिशन सहभागिता। मिशन सहभागिता basically ministry of, uh, environment forest and climate change के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा। मिशन सहभागिता, अ, ministry of environment forest and climate change के अंतर्गत आता है। It's, it's a important step towards participatory conservation and wise use of wetlands. याद रखिएगा किसके रिगार्डिंग है ये, ये है कम्युनिटी पार्टिसिपेशन और पार्टिसिपेटरी कंजर्वेशन के रिगार्डिंग है for wetlands, saving the wetlands, ठीक है ना।
अब ये कम्युनिटी लेड प्रोग्राम है basically and it has been launch to save the wetland. एक कैंपेन भी लॉन्च किया गया था, सेव वेटलैंड्स कैंपेन, है ना, ये इसी के अंतर्गत लॉन्च किया गया है। और वर्ल्ड वेटलैंड्स डे के दिन किया गया था। तो वर्ल्ड वेटलैंड डे कब होता है, याद रखिएगा 2 फरवरी को होता है। Second February is world wetlands day, तो इसको याद रखिएगा। इसके अलावा एक वेटलैंड्स ऑफ इंडिया पोर्टल भी लॉन्च किया गया, जिसको इंडिया वेटलैंड्स डॉट इन में आप जाकर के देख सकते हैं। Wetlands of India, wetlands of India portal भी आप जाकर देख सकते हैं। वो एम आई एस यानी कि इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम के हिसाब से बनाया गया था ना, तो हर स्टेट और यूटी जो है लॉग इन करके उसमें अपडेट कर सकती है अपनी इन्फॉर्मेशन को। तो I hope you got clarity, आप सब देख सकते हैं, सारी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। आगे मूव करते हैं, आगे मूव करते देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल्स है जिनके बारे में हमको डिस्कस करना है, तो can move ahead with me. यहाँ पे ऐसे आज सबसे अच्छी बात है कि आपको एडिटोरियल्स में नहीं फंसना है। आज के एडिटोरियल आपको नहीं पढ़ने, that is what I am telling you, बिल्कुल नहीं पढ़िएगा। अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये पेन्नैयार रिवर लिखा हुआ है, पेन्नैयार। तो पेन्नैयार याद रखिएगा, it's a river which is a disputed river between two states, that is the state of Tamil Nadu and state of the Karnataka, ठीक है ना। तमिलनाडु एंड कर्नाटका स्टेट के बीच का डिस्प्यूट है पेन्नैयार रिवर। तो I hope you got clarity, इसको याद रखेगा। I hope you will remember this as well. और रिवर के डिस्प्यूट ज़्यादातर जो होते हैं वाटर शेयरिंग अरेंजमेंट को लेकर के ही रहते हैं, तो उसमें कोई ज़्यादा बड़ी चीज़ ऐसी नहीं है। आगे मूव करते हैं, आप मेरे साथ बिल्कुल आगे बढ़ सकते हैं। एडिटोरियल मैंने आपको कहा है कि आज बिल्कुल मत पढ़िएगा, तो आपको नहीं पढ़ना है, है ना, बिल्कुल फंसना नहीं है, अ, कोई इसमें ज़्यादा खास चीज़ें नहीं आई हैं। आगे देखते हैं, defence acquisition proposal valued at 70,500 crore cleared. तो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल जो है, याद रखिएगा ये क्वेश्चन पूछा गया है यूपीएससी में ऑलरेडी, डीएसी को कौन हेड चेयर करता है, कौन हेड करता है। तो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल को हेड करता है डिफेंस मिनिस्टर। याद रखिएगा defence acquisition council is chaired by defence minister. और डिफेंस मिनिस्टर ने भी प्रपोजल क्लियर किए हैं लगभग 70,500 करोड़ के for the, for your defence acquisition. तो डिफेंस के लिए चीज़ें खरीदने के लिए, जिसमें आपकी, uh, जो खरीदी जाएंगी चीज़ें वो, बाय इंडियन आईडीडीएम यानी कि indigenously designed developed and manufactured चीज़ें खरीदी जाएंगी बाय इंडियन कैटेगरी के अंतर्गत, है ना। याद रखिएगा कि डिफेंस प्रोक्योरमेंट पॉलिसी जो बनाई गई थी उसमें एक कैटेगरी डाली गई थी बाय इंडियन आईडीडीएम यानी कि indigenously designed developed and manufactured, उसी कैटेगरी में से चीज़ें खरीदी जाएंगी। और that is a thing जिसमें ब्रह्मोस भी होगा, ये सारी चीज़ें होंगी उसमें। तो I hope you got clarity regarding that as well. आगे देख लेते हैं, यहाँ पे B R O opens strategic Zojila pass in record 68 days. तो ये जोजिला पास जो है बी आर ओ ने ओपन कर दिया, which is located in the greater Himalayan ranges at an altitude of sixty, eleven thousand six fifty feet. याद रखिएगा जोजिला पास कहाँ पे लोकेटेड है? It is located in the Greater Himalayan Ranges. याद रखिएगा, Zojila Pass is located in the Greater Himalayan Ranges and uh, इसको स्ट्रेटेजिक पास को ओपन कर दिया गया है now by the B R O. B R O आप सबको बता दूं कि इसका फॉर्मेशन 1960 में हुआ था, 1960 में बनाया गया था इसको पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा for coordinating the speedy development of the network of roads in the north and north eastern border regions of the country, है ना। It works under the administrative control of Ministry of Defence and uh, याद रखिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत काम करती है। एंड it also मतलब बहुत केवल इंडिया के रोड्स नहीं कंस्ट्रक्ट करती है, बॉर्डरिंग जो बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जैसे कि आपका म्यांमार हो गया, अफगानिस्तान हो गया, नेपाल हो गया, यहाँ पे भी इसने रोड का काम किया हुआ है। तो I hope you will remember that as well. केवल इंडिया में नहीं बनाती, फॉरेन कुछ कंट्रीज में बनाती हैं। N I O T to set up green self powered desalination plant in Lakshadweep. तो यहाँ पे नाउ लक्षद्वीप में पोर्टेबल वाटर के लिए, याद रखिएगा लक्षद्वीप में पोर्टेबल वाटर मिल सके इस कारण से, पीने के लिए पानी मिल सके बेसिकली, इस कारण से वहाँ पे डीसैलिनेशन प्लांट जो है लक्षद्वीप में वो सेल्फ पावर्ड डीसैलिनेशन प्लांट जो है वो स्टैब्लिश किया जाएगा एन आई ओ टी के द्वारा। एन आई ओ टी कौन है? N I O T is National Institute of Ocean Technology, National Institute of Ocean Technology है, उसके द्वारा किया जाएगा एंड एन आई ओ टी इसको बनाएगा, ठीक है ना। It is low temperature thermal desalination technology, L T T D technology का यूज़ किया जाएगा, लो टेम्परेचर थर्मल डीसैलिनेशन। इसमें बेसिकली क्या किया जाएगा, डिफरेंस इन टेम्परेचर का यूज़ किया जाता है। The difference in temperature is utilized in order to desalinate the plant, the water and उसको पोर्टेबल वाटर में कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है ना। I hope you got clarity. And N I O T याद रखिएगा, it is an institute which comes under the Ministry of Earth Sciences. याद रखिएगा it comes under the Ministry of Earth Sciences and it works for harnessing the energy from the ocean, ठीक है ना। तो ये, ये सारे फैक्ट्स काफ़ी important, I hope you will remember these as well. यहाँ पे बता रहा हूँ मैं आपको, साउथ कोरिया और जापान जो है अपने टाइज़ को दोबारा और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, है ना। साउथ कोरिया एंड जापान ने कहा है कि टोक्यो समिट में हम अपने टाइज़ को और ज़्यादा आगे बढ़ाएंगे। Let me show you the map. तो यहाँ पे आपको मैप दिख रहा होगा, यहाँ पे ऊपर आपको ये चाइना दिख रहा है, रशिया दिख रहा है, नॉर्थ कोरिया दिख रहा है और यह साउथ कोरिया दिख रहा है, ठीक है ना। एक और चीज़ आपने देखी होगी कि रशिया यहाँ पे नॉर्थ कोरिया के साथ बॉर्डर भी शेयर कर रहा है, Russia is sharing border with North Korea, तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है। और ये आपका जापान है, जापान के जो अलग अलग पार्ट है, होक्काइडो है, ये होन्शू है, ये शिकोकू है, ये क्यूशू है, है ना। ये अलग अलग पार्ट्स हैं जापान के। जापान और कोरिया के बीच में आपको सी ऑफ जापान दिख रहा होगा, this is Sea of Japan. I hope you will remember this as well. So this was the thing and uh, that is it for the day, friends. I hope you liked the video. Please do like, share and subscribe. Keep loving us, keep sharing us. Thank you. Have a nice day.